Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
कर्नाटक चुनाव में कुछ ही दिन शेष बचे हैं। इसी बीच एक फ्लैट में बड़ी संख्या में फर्जी वोटर ID कार्ड मिलने से हड़कंप मच गया है। मामले को बढ़ता देख राज्य चुनाव आयोग ने मंगलवार देर रात प्रेस कॉन्फ्रेंस की। चुनाव आयोग ने कहा कि यह बेहद गंभीर मामला है और दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्यवाही की जाएगी। भाजपा ने आरोप लगाया कि यह अपार्टमेंट एक कांग्रेसी नेता का है और कांग्रेस चुनाव जीतने के लिए बेईमानी पर उतर आई है। मतदान से महज चार दिन पहले दस हजार फर्जी वोटर ID कार्ड बेंगलुरु के जालहली इलाके के एसएलवी पार्क व्यू अपार्टमेंट से मिले हैं। भाजपा नेता सदानंद गौड़ा ने इसके पीछे आर आर नगर से कांग्रेस उम्मीदवार मुनिरत्ना नायडू का हाथ बताया और पार्टी ने इस सीट पर चुनाव रद्द कराने की मांग की है। चुनाव अधिकारी संजीव कुमार ने कहा, फ्लैट से जब्त किए मतदाता पहचान पत्र में नौ हज़ार सात सौ छियालीस कार्ड असली लग रहे हैं, उन्हें छोटे पैकेट में रखा गया है और उन पर पता और नाम दर्ज है। पुलिस इलाके में सुरक्षा प्रदान कर रही है। उचित समय पर कार्रवाई की जाएगी। अगले 24 घंटों में हमें और तथ्य पता चलेंगे और हम उसी आधार पर उचित फैसला लेंगे। एफआईआर दर्ज कर दी गई है और मामले की जांच की जाएगी। मामले पर चुनाव आयोग ने करीबी नजर बना रखी है। संजीव कुमार ने बताया कि उस फ्लैट में पांच लैपटॉप और प्रिंटर भी थे। इसके अलावा दो स्टील ट्रंक भी मौजूद थे। जानकारी के मुताबिक यह फ्लैट मंजुला नंजामुरी के नाम पर है और फिलहाल इसमें राकेश नामक युवक किराए पर रहता है। बताया जा रहा है कि वह एक चुनावी उम्मीदवार का करीबी है। चुनाव अधिकारियों ने निष्पक्ष चुनावों का आश्वासन दिया है, पर निशाना साधा है। भाजपा ने आरोप लगाया कि फर्जी वोटर आई कार्ड के कारण राज्य में चुनाव खतरे में पड़ जाएगा। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा, हैरान करने वाली घटना है। कांग्रेस लोगों का समर्थन खो रही है। यह चुनाव पर भरोसा खत्म कर देगा। बदामी में बड़ी संख्या में कैश मिलना और पैसों के वितरण से जुड़ी जानकारी भरी डायरी का मिलना हैरान करने वाला है। इसलिए हम चुनाव आयोग से मांग करते हैं कि वे संबंधित लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें। भाजपा के आरोपों के बाद कांग्रेस ने भी पलटवार किया है। पार्टी ने कुछ फोटो पेश किए, कागजात दिखाए और दावा किया कि फ्लैट में रहने वाला राकेश फ्लैट की मालिकन मंजूल का दत्तक पुत्र है और वो भाजपा उम्मीदवार रह चुका है। कांग्रेस के आरोपों पर भाजपा ने सफाई दी है और कहा है कि साजिश वाले फ्लैट का मंजुला के बेटे से कोई संबंध नहीं है। मंजुला छह साल पहले भाजपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो चुकी है।